नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और video में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो एम है, जो कि इस video के लाइक के लिए मैंने रखा है, वो है 500 लाइक्स। तो उम्मीद है आप सब लोग इसको पूरा करा देंगे। और दोस्तों, आपसे सब विनम्र निवेदन है कि अगर आप इस चैनल को, इस कंटेंट को, हमारी बताई हुई बातों को पसंद करते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर जाकर के मुझे बताएं कि आप भविष्य में होम्योपैथिक और मेडिकल फील्ड में किन टॉपिक्स के बारे में video को देखना चाहते हैं। मैं ज़रूर उन वीडियोस को बनाने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, आज हम चलते हैं अपने इस video के ऊपर जो है anal fissure के बारे में कि anal fissure या fissure in ano क्या होता है। और इस video की शुरुआत हम एक बहुत बड़े सवाल के साथ करते हैं जो कि है what causes bleeding and pain from your butt, कि आपको अपनी रेक्टम में मोशन करने के बाद कौन सी चीज होती है जिसके कारण आपको मोशन में ब्लीडिंग होती है और आपको बहुत देर तक पेन रहता है। तो दोस्तों, उसका सीधा सा जवाब है वो है anal fissure. जैसा कि नाम से प्रतीत हो रहा है, एनल मतलब एनस मतलब गुदाद्वार, और फिशर जो होता है, फिशर का ग्रामेटिकल और बायोलॉजिकल मतलब जो होता है, फिशर मतलब दरार। तो जब भी हमको एनल एरिया के अंदर दरार पड़ जाती है, एनल ऑरिफिक के पास, गुदा द्वार के पास जब हमको दरार पड़ जाती है एनस में, तो उसको हम कहते हैं anal fissure. और वो फिशर ही रिस्पॉन्सिबल होता है मोस्ट केसेस के अंदर लेटरिन के दौरान ब्लड जाने का, मतलब ब्लीडिंग का, और मोशन के दौरान पेन और मोशन के बाद जलन जैसा दर्द होने का वही एक कारण होता है और सबसे कॉमन कारण वही है। इस स्लाइड में आप देख पा रहे हैं कि जिस तरह से लोगों की एड़ियां फट जाती हैं जब इसी तरह का क्रैक उनके एनल रीजन में, एनल ऑरिफिक के पास पाया जाता है, तो उसको हम कहते हैं anal fissure. अब ये जो है ये एक डायग्राम है, इसका ये बायोलॉजिकल डायग्राम से बताता हूँ कि ये जो है ये पूरा का पूरा हमारा रेक्टम है, ये रेक्टम की वॉल है, ये अंदर रेक्टल कैविटी है जहाँ पे स्टूल का डिपोजिशन होता है। और ये जो आपको यहाँ पे क्रैक दिख रहा है, ये हम लोगों की ये जो रिजेस दिख रही है एनल कैनाल कहलाती है। और जब एनल कैनाल के ऊपर ऑरिफिक के पास दरार पड़ती है तो इस दरार को हम कहते हैं anal fissure. तो anal fissure is a tear और crack in the anal canal. It is usually associated with the bleeding, irritation, inflammation and pain. ठीक है, अब आगे चलते हैं हम। अगर हम पर रेक्टल एग्जामिनेशन करेंगे एक fissure in ano के पेशेंट का, तो हमें कुछ ऐसी चीज दिखेगी। ये है एनस, और ये जो चीज आपको दिख रही है दरार जैसी, ये जो दरार है इसको हम कहते हैं anal fissure.
And this is what is known as the fissure in ano. अब फिशर इन एनो के जो केस होते हैं, आपने एक चीज बहुत कॉमनली सुनी होगी कि फिशर और पाइल्स साथ में होता है। आज मैं उसका यहाँ कारण बताने वाला हूँ। बेसिकली पाइल्स या हेमरॉइड्स एकदम अलग समस्या है, पर क्यों फिशर के केसेस में, खासकर क्रॉनिक केसेस ऑफ फिशर के अंदर हमको पाइल्स देखने को मिलती है, उसका खुलासा आज मैं इस वीडियो में करने वाला हूं। इस डायग्राम को ध्यान से देखिए। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक्यूट anal fissure, मतलब एक्यूट जो कुछ दिन पहले ही anal fissure बनी हुई है, तो उसके अंदर हमको ये प्लेन कट दिख रहा है। पर जब क्रॉनिक फिशर की हम बात करते हैं, क्रॉनिक anal fissure की, और आप क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन का फिनोमिना जानते हैं कि बहुत लंबे समय से एक ही जगह पेशेंट को दरार पड़ती है और वो दरार हील होती है फाइब्रोसिस से, फिर उसको दरार पड़ी, फट गया वहां से वापस से हार्ड मोशन के कारण, फिर से वो हील हुई। और जब ये सालों तक होता है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्रॉनिक फिशर के अंदर यहाँ पे फाइब्रस टिश्यू बन जाते हैं और इसी फाइब्रस टिश्यू के कारण एनल रीजन में सेंटिनल पाइल्स बनती हैं। तो these is, this is known as sentinel piles, these are not the original और not the authentic piles. ये ऑथेंटिक पाइल्स नहीं है, पर chronic patient of anal fissure को बार-बार हीलिंग और फिशर बनने के कारण उस एरिया में फाइब्रोसिस के कारण एक उठाव आ जाता है एनल एरिया में, and this is known as the sentinel piles. इसको फॉल्स पाइल्स भी बोलते हैं। These are not the original piles. और दोस्तों इस वीडियो में मैं फिशर को अच्छे से समझाने के लिए आपको संक्षिप्त में बताऊंगा कि what are piles and what are fistula, क्योंकि जब तक लोग जनरली इन तीनों को एक ही बीमारी में ले लेते हैं या फिर मिसकंसेप्ट करते हैं अपनी बीमारी को कि हो कुछ रहा है वो बता कुछ रहे हैं, तो उनको यही नहीं पता कि फिशर क्या होती है, fistula क्या होता है और पाइल्स क्या होता है। तो फिशर को अच्छे से समझने के लिए हमको बाकी जो दो चीजें हैं, पाइल्स भी समझना पड़ेगा और fistula भी समझना पड़ेगा, वो मैं आगे आने वाले वीडियो के पार्ट में आपको समझाऊंगा। अब दोस्तों ये होती हैं पाइल्स। अब आप देखिए पाइल्स ये होती हैं कि ये एक्सटर्नल हेमरॉइड्स या इंटरनल। तो what is piles? The swollen blood vessels is known as the piles. तो what is fissure? जैसा कि फिशर हमने देखा कि जब एनल रीजन के अंदर एनल ऑरिफिक पे दरार पड़ती है तो वो कहलाता है फिशर। और जब उसी एनल रीजन की ऑरिफिक के आसपास जब वहां की जो रक्त वाहिकाएं होती हैं, ब्लड वेसल सूज जाती हैं, that is known as the piles और हेमरॉइड्स। तो पाइल्स, अब आप देख पा रहे हो कि ये पाइल्स जो होती है ना, ये piles is entirely different from the fissure. और जो सेंटिनल पाइल्स इससे पहले वाली मैंने, अ, उसके अंदर आपको बताई थी, this is not the authentic piles. ये तो फिशर के अंदर बार-बार फिशर कटना और हीलिंग के कारण, फाइब्रोसिस के कारण ये उठ जाता है, तो ये पाइल्स जैसा दिखता है और इसका नाम सेंटिनल पाइल्स है। This is not the authentic piles and this is the main reason why the patient of fissure frequently has the piles as the finding, ठीक है ना। और ऑथेंटिक पाइल्स ये है। ऑथेंटिक पाइल्स में क्या है, ये देखो अंदर जब इंटरनल ब्लड वेसल सूज जाती है पाइल्स की, तो इसको कहते हैं इंटरनल हेमरॉइड्स। और जब एक्सटर्नल मतलब बिल्कुल एनल ऑरिफिक के पास में जब कोई ब्लड वेसल सूजती है और वो बाहर की तरफ प्रोट्रूडेड रहती है तो इसको कहते हैं एक्सटर्नल piles या एक्सटर्नल हेमरॉइड्स। और जैसा कि आप समझ पा रहे हैं कि ये blood vessel are prone to bleed, ये अक्सर ब्लीड कर जाती है, तो इसलिए piles के पेशेंट के अंदर भी ब्लीडिंग का फिनोमिना होता है और fissure के पेशेंट के अंदर भी ब्लीडिंग का फिनोमिना होता है। बट डिफरेंस इज that कि जो fissure के अंदर जो ब्लीडिंग होती है that is associated with the pain, क्योंकि वो जो दरार होती है उसमें सुई चुभने जैसा स्टिचिंग पेन घंटों तक रहता है, कई बार दिन भर रहता है, कई बार वो पेन इतना होता है पेशेंट बैठ भी नहीं पाता। तो this is the difference between the piles and fissure. Okay, अब अपन आगे चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक और डायग्राम से कि यह हमारा लार्ज इंटेस्टाइन है। लार्ज इंटेस्टाइन का एंड का हिस्सा जो होता है वहां पे होता है रेक्टम। ये रेक्टम को इतने हिस्से को मैक्सिमाइज करा है, तो ये हमारी रेक्टल कैविटी है जहाँ पे हमारा मल इकट्ठा होता है। ये हमारी एनल कैनाल है और ये जो है वो दरार है, जो दरार फटती है और इस दरार के फटने और बार बार हील होने के कारण जो एक उठाव आता है जो एनस पे piles जैसा प्रतीत होता है, पर ये piles नहीं है, ये सेंटिनल piles होती है। मैं बस आपको ये बताना चाहता हूँ। अब आगे जाएं। अब अब एक मेन चीज है जो मिसकंसेप्शन है, सबसे पहले उसको हटाते हैं लोगों का कि भाई piles, anal fistula और anal fissure क्या ये एक चीज होती है या ये अलग अलग चीज होती है? तो इसका सीधा सा जवाब है they are different pathologies and differ in their symptoms and method of treatment. ये तीनों अलग चीज होती हैं, इन तीनों का इलाज अलग होता है, इन तीनों का अप्रोच अलग होता है, ठीक है ना। तो now the question is that कि what is the difference between the fissure, piles और हेमरॉइड्स, या फिर हेमरॉइड्स और piles और fistula in ano. तो ये तीनों अलग अलग होता है, मैं आगे ही बता चुका हूं। यहाँ पे आप डेफिनेशन वाइज समझ लें कि fissure is the crack और cut in the anal orifice, either deep और सुपरफिशियल। मतलब fissure क्या होता है, कट या क्रैक होता है एनल ऑरिफिक में और कुछ नहीं होता। What is piles और हेमरॉइड? ये होती है एनलार्ज्ड और dilated blood vessel in the anal region, इसको हम कहते हैं हेमरॉइड्स या piles. और जो fistula है, fistula मैं आपको आगे आने वाले पार्ट में बताता हूं कि fistula क्या होता है। बॉयल या एब्सेस मतलब एक फोड़ा होता है जो कि in the region of anus पाया जाता है, या फिर जिसको कहते हैं पेरी एनल रीजन में, और जिसके अंदर एक फिस्टुलस ओपनिंग होती है either in the anal cavity और the skin near anus. मतलब fissure समझ गए, piles समझ गए, अब बचा fistula, उसको और समझ लो। Fistula क्या होता है कि जो एनस होता है, जो एनल रिंग होता है, एनल रिंग के आसपास के एरिया में जब कोई बॉयल या फिर एब्सेस बन जाए, मतलब फोड़ा बन जाए, और उस फोड़े से एक रास्ता बने जो कि अंदर के अंदर या तो एनल कैविटी में खुल जाए, तो तब ये कहलाएगा, ये, ये fistula नहीं कहलाएगा, तब ये कहलाएगा पेरी एनल एब्सेस। आपने कई रिपोर्ट्स में देखा होगा, कई पेशेंट को होगा भी मेरे व्यूअर्स को, है ना। और जब आपके अंदर की तरफ फोड़ा है, मतलब एनल कैविटी में अंदर की तरफ, एनल कैविटी के जस्ट बगल में अंदर है और उससे एक रास्ता जस्ट एनस के छेद के बगल से पस को ड्रेन करता हुआ बन जाए तो उसको हम कहते हैं fistula. सो fistula अलग होता है और पेरियनल एब्सेस अलग होता है, पर ट्रीटमेंट दोनों का एक ही करना है क्योंकि वो है तो फोड़ा। अब वो फोड़े की ओपनिंग कहाँ हो रही है उससे ये डिपेंड करता है कि वेदर it is fistula और whether it is perianal abscess, वो आगे बताता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे इस स्लाइड में आप समझ लीजिए कि आप तीन चीज देख रहे हैं। आपने piles देख ली कि ये जो फूली हुई ब्लड वेसल्स हैं, जब ये बाहर की तरफ, गुदा द्वार के बाहर की तरफ ये आपको निकलती हुई दिखती हैं तो ये कहलाती है एक्सटर्नल piles. जब ये अंदर की तरफ ही अंदर के अंदर फूल गई हैं, सूज गई हैं, तो ये कहलाती है इंटरनल piles, ठीक है। fissure, fissure मैं आपको बता चुका हूं कि ये जो दरार होती है, ये जो दरार होती है, ये क्रैक होता है, इसको fissure बोलते हैं। And this is the very good example of fistula कि आप ये देखो इसी एरिया में एक पड़ा था, क्या पड़ा था, इस एरिया में एक एब्सेस बना हुआ था, ठीक है, एक छाला बना हुआ था। एब्सेस बोले तो मतलब फोड़ा, नॉट छाला, सॉरी, है ना। अब ये फोड़ा बना और फोड़े से रास्ता बाहर की तरफ निकलने लग गया, मतलब इसने फोड़े ने बाहर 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 आते हुए जस्ट एनल ऑरिफिक के बगल से एक रास्ता निकाल लिया और यहाँ से सालों तक इसमें पस निकलता रहता है fistula के पेशेंट को, पेशेंट को, तो इसको कहते हैं हम भगंदर। अब मैं तीनों के नाम अलग अलग बताता हूँ शुद्ध हिंदी में। piles मतलब बवासीर, ठीक है, fissure मतलब fissure ही बोलते हैं, fissure का हिंदी मेरे को नहीं पता, और fistula मतलब भगंदर कहलाता है। मतलब कि ये जो यहाँ पे फोड़ा बना, फोड़े ने बाहर के बाहर रास्ता, और आगे के स्लाइड में और अच्छे से समझोगे आप इस चीज को, ठीक है ना। ये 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 वापस से piles का एग्जांपल है। ये what are the internal, ये जो अंदर के अंदर जब ब्लड वेसल फूले तो इंटरनल piles, ये एक्सटर्नल piles, ठीक है। अब आप यहाँ पे समझो, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है fistula को समझने के लिए। मैंने आपको बताया था कि एक फोड़ा है, फोड़ा यहाँ पे भी है, ये फोड़ा है, फोड़े ने अंदर के अंदर एक रास्ता बना लिया, तो ये जो अंदर के अंदर इसका जो पस है वो रेक्टम के अंदर ड्रेन करेगा, तो this is known as the abscess, या फिर इसको पेरियनल एब्सेस बोल सकते हैं, ठीक है। और this is the fistula कि यहाँ पे कोई फोड़े जैसी चीज बनी थी, पर फोड़े के गायब होने के बाद एक रास्ता छूट गया, कहाँ पे, रेक्टम से होता हुआ और एनस के जस्ट बगल से निकल रहा है, तो इसको बोलते हैं हम fistula. तो this is fistula and this is the perianal abscess, दोनों में फर्क है, ठीक है। fistula कब बनता है, जब एक एब्सेस ड्रेन हो जाता है और एब्सेस खत्म होने के बाद ये रास्ता बच जाता है, इसको कहते हैं हम fistula. और एब्सेस कब है, जब ये एब्सेस है और ये अंदर के अंदर या बाहर के बाहर ड्रेन हो रहा है, तब ये कहलाएगा पेरियनल एब्सेस। और ये एब्सेस भविष्य में हील होगा तो ये बहुत ज्यादा चांसेस है कि यहाँ पे भी एक fistula बन जाए।
And this is what is known as the fissure. एक प्लेन क्रैक या कट को हम फिशर बोलते हैं। तो मेरे को उम्मीद है आप तीनों के अंदर डिफरेंस को समझ गए होंगे कि fistula क्या होता है, piles या हेमरॉइड क्या होती है और फिशर क्या होता है, क्योंकि आपको फिशर को अच्छे से समझने के लिए बाकी दोनों को भी समझना पड़ेगा, तभी आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे। तो आगे आ जाते हैं। Now what causes fissure in ano, क्या कारण है? सबसे पहला first point, hard stool with the prolong constipation. It is as simple as that. Fissure होने का बस एक कारण होता है कॉन्स्टिपेशन, है ना। कॉन्स्टिपेशन के साथ एक और पॉइंट इसमें ऐड कर सकते हो आप, डिहाइड्रेशन। जो लोग पानी वगैरह बहुत कम पीते हैं उनको डिहाइड्रेशन मतलब हो जाता है, और रेक्टल, रेक्टम में मॉइस्चर की कमी के कारण कई बार वहां पे दरारें पड़ जाती हैं। बट तो उसमें भी कॉन्स्टिपेशन में कॉन्स्टिपेशन ही कारण है। In that case also the main reason is constipation. तो hard stool with prolong constipation is the main cause of fissure in ano. दूसरा, taking the diet deficient, deficient in the fibre as fat diet, fast food and junk food. ऐसा खाना खाना जो कि फाइबर रिच नहीं है, तो वो जो होता है that can be the cause of fissure in ano. और आज की तारीख में बहुत ज़्यादा ये लोगों के अंदर है, क्योंकि लोग फाइबर्स नहीं खाते हैं हम लोग, ठीक है, जो हमारी सेहत को फायदा करता है वो सब हम खाना पसंद नहीं करते हैं। That's it. Excess intake of non-vegetarian diet, this is the third most important cause of fissure in ano. बहुत ज़्यादा नॉन वेज का सेवन करना, क्योंकि नॉन वेज का सेवन करने से हमारा इंडाइजेशन होता है, वो प्रोटीन होता है तो हैवी होता है पचाने में। नॉन वेज खा के हम इंटरनली डिहाइड्रेट हो जाते हैं, हमको पता नहीं कर चलता, और ये सब मिलके, ये सब चीज़ें मिलके हमको जो है वो पैदा करती हैं, अ, fissure in ano. चौथा cause, sedentary life with less physical activity, बैठे बैठे का काम, लैक ऑफ एक्सरसाइज के कारण भी हमको fistula in ano, fissure in ano sorry होता है। पांचवा कॉज आजकल बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत कॉमनली देखने में आ रहा है, आफ्टर डिलीवरी और पार्चुरेशन, कि लेबर होने के बाद, मतलब डिलीवरी, अ, बच्चा होने के बाद जनरली जो नली पेराज होती हैं, जो पहली बार माँ बन रही हैं, उनको फिशर वगैरह हो जाती हैं। और जो छठा कॉज है that is also very important कि obesity is important factor in promoting the fissure. Fissure को प्रमोट करने में ओबेसिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ये हमको समझना पड़ेगा। तो all these are the causes due to which we have the fissure in ano. अगला आगे चलते हैं। अब गुड न्यूज क्या है? गुड न्यूज यह है कि anal fissure आर ट्रीटेबल। ये सिर्फ होम्योपैथिकली आप इनका बहुत अच्छे से सफलतापूर्वक उपचार कर सकते हैं। But prevention is of great importance in the treatment of the fissure in ano. ये बड़ा एक अजीब सा पॉइंट है कि हम बात कर रहे हैं ट्रीटमेंट की, पर ट्रीटमेंट में we are considering the point of prevention.
कि भाई अगर हम ऐसा खाना खाएं, क्योंकि फिशर के होने का सीधा रिलेशन खाने पीने से है कि दोस्त पीपल जो अच्छा फाइबर खाते हैं, कच्चा सलाद खाते हैं, कच्ची सब्जियां खाते हैं, फल खाते हैं, ये देखा गया उनको फिशर नहीं बनते। और जो जंक फूड खाते हैं, फास्ट फूड खाते हैं, रिच फूड खाते हैं, ढाबे स्टाइल का खाना खाते हैं, उनको फिशर बनता है। तो फिशर को होगा या नहीं होगा ये हमारी प्रैक्टिसेस पे ज़्यादा निर्भर करता है, because fissure is not the disease, fissure is the tendency. और जो टेंडेंसी है वो हम खुद अपनी आदतों से बनाते हैं। तो यहाँ पे हम इसके ट्रीटमेंट में पहला पॉइंट जो पढ़ने वाले हैं वो है प्रिवेंशन। तो food to avoid during the anal fissure, ठीक है, ऐसा बहुत सारा खाना है, आगे हम देखेंगे जिसको हमको, ये देखिए anal fissure diet chart है, इसको आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जो इसका अनुसरण करेगा उसको फिशर होने के चांसेस कम होंगे। हमको बैलेंस डाइट खाना है जिसके अंदर फाइबर्स भी हो, फैट भी हो, हाँ, सब चीजें हो, ठीक है ना, तो हमको फिशर होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे, है ना। Anal fissure the right diet to avoid surgery. अब हम जैसा कि जानते हैं कि anal fissure का जो है एकमात्र ट्रीटमेंट एलोपैथी में वो सर्जरी है। तो अगर हम अपनी डाइट पे कंट्रोल कर लेंगे, अब हम यहाँ पे बार बार डाइट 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 की बात कर रहे हैं, तो अब आगे हम देखते हैं कौन सी डाइट हमको लेनी है। पहला हम देखेंगे डोंट्स, हमको जो नहीं खाना है। देखिए non vegetarian diet is one of the important important cause of fissure, ये मैं बता चुका हूँ आपको इससे पहले। कॉजेज के अंदर केला, बनाना प्रोड्यूसेस द कॉन्स्टिपेशन, तो केला नहीं खाना है। यहाँ पे ये एग्जाम्पल है सारे जंक फूड का, पिज्जा, बर्गर, सैंडविच, ये सब चीजें जो आजकल हमको बहुत पसंद है जनरली, ये खाने हैं और इसकी आदत के कारण हम फिशर हो सकती है, तो हमको इनको अवॉइड करना है। अब क्योंकि हमको मोशन के दौरान स्पाइस जैसा लगता है, ऐसी जलन पड़ती है जैसे कि, जैसे कि हमको मिर्ची लग गई, ठीक है ना, तो that is why यहाँ पे मिर्ची जो है that denotes the spicy food, तो we should also avoid the spicy food. ये सब वो चीज़ें हैं जो हमको नहीं खानी है, ये सब चीज़ें वो हैं जो हमको खानी है, जो कोई भी खाना पसंद नहीं करता, ठीक है ना। इसके अंदर बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट टाइप की चीज़ें हैं, इसके अंदर फाइबर्स हैं जो कि कोई को पसंद नहीं खाना। अगर हम फाइबर्स, ये भी fibres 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 fibres, सिर्फ फाइबर्स, आपको सिर्फ फाइबर्स खाने की आदत से ही आपको फिशर की बीमारी से निजात मिल सकता है। अदरवाइज आप इलाज कराएंगे और अगर आपने अपनी आदतें चेंज नहीं करी तो आपको वापस से ये होने के चांसेस हैं। अब आप ये हो गया प्रिवेंशन की बात कि हमको प्रिवेंशन किस तरह से करना है, हमको क्या नहीं खाना है, हमको क्या खाना है, ठीक है। अब ट्रीटमेंट पे आते हैं तो as far as the allopathy is concern कोई भी इलाज नहीं है, है ना, कोई भी ट्रीटमेंट। तो treatment of the fissure in ano in the allopathic mode of treatment, there is no specific treatment of fissure in allopathy. First they prescribe some laxative to loose the tight bowel, that means constipation, and they and then there is no relief to the patient they avoid for the surgery. पहले आपको, आपको मोशन को टाइट से लूज करने के लिए कुछ लेक्सेटिव देते हैं, है ना, जो क्रीमाफिन, क्रीमालेक्स वगैरह वगैरह। और जब आपको उससे भी रिलीफ नहीं होता, आपका पेन जो है वो अलाय नहीं होता, तो ये आपको सलाह देते हैं कि आप भाई सर्जरी करा लो। और सर्जरी में कौन सी होती है? सर्जरी में होती है फिशरेक्टॉमी। वैसे actually the above mentioned all the three problem जो हमने देखी इसके अंदर कि फिशर, piles और fistula, तीनों को ही हम सर्जरी से ही सही कर सकते हैं, तीनों का कोई उपचार नहीं है। For fissure they do fissurectomy, for haemorrhoid they do haemorrhoidectomy and for fistula they do fistulectomy. ठीक है, तो ये हो गया एलोपैथिक ट्रीटमेंट। अब दोस्तों homeopathic traetment, ज़्यादा लंबी बात नहीं करेंगे। ये जो तीन मेडिसिन है ये पूरी की पूरी होम्योपैथी के अंदर फिशर पे काम करने वाली तीन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। और ये तीनों मेडिसिन जिसको भी फिशर है या जो डॉक्टर मेरे बंधु जो देख रहे हैं उनके पेशेंट को अगर फिशर का प्रॉब्लम है, या मेरे आम व्यूअर्स हैं जिनको खुद को फिशर का प्रॉब्लम है, उनके किसी फैमिली मेंबर को फिशर का प्रॉब्लम है, वो इन मेडिसिन को बस देखें और होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से जाके खरीदें और चार-चार गोली तीनों का पाँच-पाँच मिनट के गैप से दिन में तीन बार सेवन करें। मेरा चैलेंज है आपको कि आपका फिशर का प्रॉब्लम कुछ महीनों में चला जाएगा। हाँ, कुछ महीनों का इलाज इसमें हमको करना पड़ता है। तो जो तीन मेडिसिन है वो है acid nitric 200, Ratanhia 200 and graphites 30। तो ये मेडिसिन अनकंडीशनली काम करेगी अगर वो केस fissure in ano का है, बट कंफर्मेशन कर लीजिए कि आपको fissure in ano ही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस video से आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी और आपको काफ़ी, अ, फिशर का कंसेप्ट और fistula और खासकर piles का कंसेप्ट तो क्लियर हुआ होगा। मैं सोच रहा हूँ कि इसके बाद मैं piles का और फि-, fistula का एक सेपरेट video बता, बना दूंगा, जिसके अंदर मैंने अभी piles का यह बताया कि piles तो स्वेलन ब्लड वेसल है, पर उसका कारण क्या है वो मैंने नहीं बताया, उसके लिए एक डेडिकेटेड video चाहिए। उसी तरह से fistula पे भी video आएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये video आपके काफ़ी काम आएगा, और अगर आपको ये पसंद हो तो चैनल को लाइक करें, video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो दोस्तों आज, आज के लिए बस इतना ही। बहुत जल्द आपसे अगले video में मुलाकात होती है। नमस्कार।